हेलो दोस्तों, नमस्कार। BMOS में आपका एक बार फिर से स्वागत है। सो दोस्तों, बहुत ही न्यूज़, बहुत ही इंपॉर्टेंट और अपडेट है, बहुत ही अच्छी न्यूज़ है, कुछ अपडेट्स हैं। सो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा। कंपनी भी ऐसी है जो फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, तो उनके बारे में हमें पता रहना चाहिए कि कंपनी कुछ कर भी रही है या बैठी हुई है, ठीक है। तो अपने आप को कंपनी बहुत एक्सटेंड कर रही है, अपने आप को बढ़ा रही है फ्यूचर के अकॉर्डिंग। तो कंपनियाँ बहुत ही फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, उनके बारे में कुछ न्यूज़, कुछ अपडेट्स हैं, सो उनको हम जानने की कोशिश करेंगे जो कि हमें पता होनी चाहिए। सो स्टार्ट करते हैं। और हाँ, जो लोग मेरे वीडियो पर नए हैं, मेरे चैनल पर नए हैं, वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और कुछ दोस्त ऐसे भी हैं जिन्होंने वीडियो देखा हुआ है लेकिन उन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सो प्लीज़ वो भी कर लें ताकि आपके भाई को मोटिवेट मिले और आपकी लाइफ में छोटा मोटा कॉन्ट्रीब्यूशन कर सकूँ। इसलिए सो दोस्तों स्टार्ट करते हैं सबसे पहले रिलायंस इंडस्ट्री के बारे में। रिलायंस इंडस्ट्री डेफिनेटली बहुत ही अच्छी कंपनी है, ठीक है। इसके बारे में मुझे कुछ ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है। काफ़ी अच्छा, बहुत ही अच्छा प्रॉफिट निकाल कर दिया, शानदार प्रॉफिट। आप चार्ट देख पा रहे हो, रॉकेट की तरह ऊपर की तरफ जा रहा है, ठीक है। थोड़ी जो भी मार्केट में गिरावट आती है, वोलेटाइजेशन आता है, पेंडेमिक स्थिति आती है, उनको झेलते हुए अपने आप को ऊपर लेकर जा रहा है, ठीक है। अब हम इसके बारे में एक न्यूज़ है उसको हम बताते हैं। Reliance terminate sub lease of 950 Future store. देखो, फ्यूचर ग्रुप जो है, जिसका बिग बाजार और ईजी डे है, उसके जो स्टोर हैं शहरों में, सिटियों में आपने देखे होंगे, जो स्टोर हैं उनको उन्होंने टर्मिनेट कर दिया है, मतलब हटा दिया है। तो वो क्यों किया है, उन स्टोर पे वो क्या करेगा, देखो मैं आपको बता दूं, रिलायंस इंडस्ट्री ने फ्यूचर ग्रुप को एक्वायर किया था, ठीक है, क्योंकि वो एक दिवालिया कंपनी होने वाली थी, घाटे में, लॉस मेकिंग कंपनी थी। तो लॉस मेकिंग कंपनी है तो कोई यही सोचेगा कि इसको कोई खरीद ले ताकि कुछ ना कुछ बन जाए, ठीक है, जो भी उस पर कर्जा वगैरह है वो तो पेड हो ही जाए, ठीक है। तो in a fresh twist in the fight of against supremacy in the Indian retail market, billionaire Mukesh Ambani Reliance Retail has served notice on Future Retail for terminate sub lease of ninety nine hundred fifty store it had taken over previously, ठीक है। तो ये क्यों इसने किए हैं? Future Group firm said they have been serve notice to terminate to lease 835 Future Retail store and 112 Future lifestyle store, ठीक है। तो इसमें ये करेगा क्या, रिलायंस इंडस्ट्री वाले जो हैं, मुकेश अंबानी जी जो हैं, वो उन स्टोर को रीब्रांडिंग करेंगे अकॉर्डिंग टू अपने, ठीक है। भाई वो तो अब पुराने स्टोर हैं फ्यूचर रिटेल वाले के, उन पर अपना लोगो है, अपनी ब्रांडिंग है, लेकिन वो उसको क्या करेंगे, अपने अकॉर्डिंग उनकी रीब्रांडिंग करेंगे, इसलिए उन्होंने उनको टर्मिनेट किया है। तो मेन बात यही थी कि फ्यूचर ग्रुप जो है अब वो रिलायंस इंडस्ट्री का हो गया है, ठीक है, और वो अपने अकॉर्डिंग उसको मॉडल कर रहे हैं, उसको डिजाइन कर रहे हैं, उसको ब्रांडिंग कर रहे हैं, ठीक है। इसके लिए उन्होंने स्टोर को टर्मिनेट किया है।
तो डेफिनेटली इनडायरेक्टली या डायरेक्टली रिलायंस इंडस्ट्री को ही फ़ायदा होगा, ठीक है। जो आपको सुना होगा कि फ्यूचर रिटेल के बारे में रिलायंस, मुकेश अंबानी, रिलायंस इंडस्ट्री और वो भी लगा हुआ था, क्योंकि क्या बोलते हैं, अमेजोन वाला भी इसके पीछे लगा हुआ था, कुछ केसेस भी चले थे, दोनों में झगड़ा हो रहा था, वो अपने लिए, वो अपने लिए, ठीक है। तो रिलायंस इंडस्ट्री ने उसको अपना बना लिया है कैसे भी करके। तो एक तो ये न्यूज़ होगी हमारी रिलायंस इंडस्ट्री के बारे में, जो कि काफ़ी अच्छी है और इनडायरेक्टली या डायरेक्टली कैसे भी लेकर फ़ायदा होगा रिलायंस इंडस्ट्री को। तो बहुत ही अच्छी काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ है जो कि हमें पता होना चाहिए, जो कि मैंने आपके सामने रखी है। नेक्स्ट हम बात करते हैं टाइटन, टाटा वाली कंपनी है टाइटन ज्वेलरी, ठीक है, कब काम करती है। आपने टाइटन की वॉच भी देखी होगी, मैक्सिमम चार्ट देखते हैं कि तो कंपनी ने कितना गजब का शानदार प्रॉफिट निकाल कर रख दे रखा है, अट्ठावन हज़ार दो सौ चौरासी करोड़ का, सॉरी परसेंट का, गलती से करोड़ बोल दिया मैंने, ठीक है। कंपनी की बात करें तो दो लाख करोड़ की मार्केट कैप है कंपनी का। इसका क्या है, इसमें भी एक बहुत ही बढ़िया न्यूज़ है, Titan companies arm to acquire 17.5 मतलब साढ़े सत्रह percent stake in Great Heights for एक सौ बावन करोड़। एक सौ बावन करोड़ में टाइटन कंपनी ने ग्रेट हाइट्स कंपनी है उसको सेवेंटी परसेंट, साढ़े सत्तर परसेंट की स्टेक शेयर खरीदा है, मतलब हिस्सा खरीदा है। सौ परसेंट कंपनी में से साढ़े सत्तर परसेंट हिस्सा उसने खरीद लिया है, कितने में, एक सौ बावन करोड़ में। तो डेफिनेटली कंपनी भी अपने आप को मूव कर रही है इन फ्यूचर के अकॉर्डिंग, ठीक है। कंपनी बहुत अच्छी है, फंडामेंटली बहुत अच्छी है, टाटा वाली कंपनी है, भरोसेमंद कंपनी है, पुराने समय से है, नई कंपनी नहीं है, ठीक है। फंडामेंटली भी बहुत अच्छी है और अच्छा प्रॉफिट निकाल दिया। राकेश झुनझुनवाला के पास इस कंपनी के काफ़ी अच्छे शेयर हैं, ठीक है, ठीक है, और उन्हें बहुत अच्छा प्रॉफिट भी हुआ है इस कंपनी में। तो डेफिनेटली जिनके पास ये शेयर है उसको होल्ड करना चाहिए उनको, और हर गिरावट में बाय ऑन डिप का फ़ायदा उठाना चाहिए, ठीक है। वैसे हम सिक्स मंथ की बात करते हैं तो कंपनी ने प्रॉफिट निकाल के दे रखा है। फाइव डे की बात करते हैं तो फाइव डे में भी चार परसेंट का रिटर्न है, आज भी है। तो देखो इस गिरावट में भी इस कंपनी ने ज़्यादा क्या बोलते हैं गिराव वोलेटाइजेशन मार्केट में भी कंपनी ने कंपनी में कोई गिरावट नहीं हुई है, ठीक है। तो डेफिनेटली कंपनी बहुत अच्छी है, नो डाउट, इसमें कुछ मेरे को बताना चाहिए। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं इन्फोसिस शेयर। आईटी सेक्टर की दिग्गज कंपनी है, आईटी सेक्टर की बहुत ही अच्छी कंपनी है, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट इस कंपनी ने निकाल के दिया है। हाँ, आज इसमें गिरावट देखी गई है, लेकिन लॉन्ग टर्म में कंपनी ने बहुत ही अच्छा शानदार रिटर्न निकाल के दिया। सात लाख करोड़ का मार्केट कैप है इसका, पी रेशियो पैंतीस है, काफ़ी अच्छा पी रेशियो है। अगर हम इसकी बात करते हैं, चौदह घंटे पहले एक न्यूज आया है, hot stock Infosys GNFC TCS can give बीस से उनतीस percent return in short term, here is why, ठीक है। तो हम इसको थोड़ा सा अंदर जाके देखते हैं। मनी कंट्रोल की वेबसाइट पर हम आ गए हैं। हॉट स्टॉक ये है आपके, ये है।
और इसका टारगेट की हम सीधा देख लेते हैं। देखो ये एक्सपर्ट होते हैं, ब्रोकर रिसर्च होते हैं, उनके अकॉर्डिंग ये सब चीज़ें दी जाती हैं। देखो यहाँ देखेंगे मेन चीज़, here are the buy calls for next two से थ्री वीक। यहाँ पर दो से थ्री दिन वीक के लिए बताया जा रहा है। इन्फोसिस बाय अठारह सौ छब्बीस, स्टॉप लॉस सोलह सौ पचास, टारगेट दो बाईस सौ तेईस, रिटर्न बाईस परसेंट, मतलब दो से तीन वीक में लगभग एक महीने के अंदर एक कंपनी आपको बाईस परसेंट का प्रॉफिट निकाल कर दे सकती है। और भी कंपनियां हैं लेकिन हमें उनके बारे में नहीं जानना, तो ठीक है। इसकी मैं यही न्यूज़ थी जो मैंने आपको बता दिया। और शेर खान भी एक हैं, उन्होंने भी अच्छा टारगेट दे रखा है इसका, ठीक है, बाईस सौ, किसी ने इक्कीस सौ, किसी ने साढ़े इक्कीस सौ, ऐसे टारगेट दिए हैं। तो मैंने आपको दिखा दिया। डेफिनेटली जिनके पास ये शेयर हैं बेचने की गलती कभी मत करना। IT sector की कंपनी है, हमेशा इसको लॉन्ग टर्म विजन के लेकर के हिसाब से चलना है, ठीक है ना। और जो बंदे एक आध महीने के लिए आए थे उनको कुछ नहीं मिलने वाला, ठीक है, मैं सीधे बोलता हूँ उनको कुछ नहीं मिलने वाला। मैं हमेशा फंडामेंटल स्टॉक बता रहा हूँ तो वो लंबे समय के लिए बताता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ ट्रेडिंग के लिए बिल्कुल नहीं बताता किसी को भी। हाँ, स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हैं, जैसे कि अभी ये बता रहा है दो से थ्री वीक, तो स्विंग, स्विंग ट्रेडिंग होती है कि आपने महीने, दो महीने, तीन महीने, चार महीने के लिए खरीदा शेयर और प्रॉफिट हुआ, बेच के निकल गई, उसको होता है स्विंग ट्रेडिंग, ठीक है। तो स्विंग ट्रेडिंग के पर्पज से आप खरीद सकते हो, जो लोगों को लंबे समय के लिए नहीं खरीदना है तो ठीक है। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं IT sector की एक और दिग्गज कंपनी जिसका नाम है विप्रो। हमेशा आपको मैं वीडियो बनाता रहता हूँ, विप्रो बहुत ही अच्छी कंपनी है। मार्केट कैप की बात करते हैं तो इसका तीन लाख करोड़ का मार्केट कैप है, पी रेशियो छब्बीस है, ठीक है, काफ़ी अच्छा पी रेशियो है। यहाँ पर भी एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है, डेफिनेटली देखनी चाहिए और हमें सुननी चाहिए। सो प्लीज़ अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया चैनल किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि भाई को मोटिवेट मिले और आपको कुछ ना कुछ बताता रहे रोज। तो Wipro partners with biotech firm Pandorum technology, Pandorum technology के नाम से कोई कंपनी है, उसके साथ पार्टनर किया है। थोड़ा सा हम इसमें अंदर जा कर के देखेंगे कि क्या कंपनी है, थोड़ा सा जानने की कोशिश करेंगे बस, ठीक है। The accelerator regenerative medicine with artificial intelligence, तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे काम करती है company. Wipro and Pandorum technology, a biotechnology company working in the field of tissue engineering and regenerative medicine, today announced a long-term partnership. Together, the companies will focus on development of technologies and that short, shorten time to market and maximize patient outcome during R&D and clinical trial of regenerative medicine. ठीक है, तो मेन बात यह है कि the partnership combine the artificial intelligence capabilities of Wipro Holmes with Pandorum's expertise in. तो मेन बात यह है कि टोटल बात यह है कि दोनों कंपनियों ने पार्टनरशिप किया है दोनों की बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो ये हमें पता होना चाहिए था कि देखो जिसके पास कंपनी के शेयर हैं मैं हमेशा बोलता हूँ कि लंबे समय के लिए खरीद कर भूल जाओ। खरीद कर भूलना क्या आपको ये भूलना है कि हमें इसको बेचना नहीं है, ये नहीं भूलना है कि कंपनी को ही भूल जाओ। हमेशा आपको कंपनी को फॉलो करते रहना है, ठीक है। बैकअप क्या है कंपनी, मतलब फॉलोअप ले लेते रहना है कि हमने जिस कंपनी के शेयर खरीद के भूल गए हैं वो कंपनी आकर कर क्या रही है, ठीक है। अपने आप को कुछ कर भी रही है क्या हम भूल कर बैठ गए कि किसी ने बोला था इसलिए हम भूल कर बैठ गए, नहीं। अगर कंपनी बिल्कुल नहीं कर रही है, प्रॉफिट नहीं कमा रही है, सेल्स में ग्रोथ नहीं कर रही है, अपने आप को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रही है, तो आपको रुके नहीं रहना है, वो भी देखना है, ठीक है। हालांकि ये कंपनी ऐसी नहीं है, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। तो यो हमें पता होना चाहिए था, मुझे बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ लगा, मुझे बहुत ही इंटरेस्टिंग लगा ये न्यूज़, तो मैंने आपको बता दिया। सो दोस्तों प्लीज़ अगर वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना, ठीक है, कुछ भी बताना। अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो वो भी बताना। वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड मिलते हैं अगली वीडियो पर, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।